Hello, this is Abhinesh Sharma and I welcome you all to the Crown Success. I hope आप सब अच्छे होंगे दोस्तों। आप लोगों की प्रिपरेशन भी अच्छी चल रही होगी। जो आपका पीसीएस का एग्जाम आने वाला है या लोग जो उत्तर प्रदेश का समीक्षा अधिकारी का एग्जाम देने वाले हैं, उनकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। ठीक है, Rajasthan पीसीएस की सीरीज में दोस्तों हम लोग अपना ये स्टैटिक पोर्शन कवर कर रहे हैं, जिसमें हम Rajasthan का पूरा स्पेशल कंटेंट जो है, जो भी है उसको कवर कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ और मैं इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको बताता हूँ, जो भी मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ मत्स्य जनपद, ये सब चीज़ें, इसकी आपको अगर पीडीएफ की नीड है, ठीक है, अगर आप लोग इसकी पीडीएफ लेना चाहते हो, मैंने क्या करा हुआ है ये कि जितना भी स्टैटिक पोर्शन है, चाहे वो हिस्ट्री का हो, अभी तो हम हिस्ट्री कवर कर रहे हैं, हिस्ट्री का हो, पॉलिटी, ज्योग्राफी, जो भी होगा ना दोस्तों, उसको मैं अपने नोट्स में शॉर्ट नोट्स बनाकर और इस तरीके से मैंने अपने नोट्स को डिजाइन किया हुआ है कि क्वेश्चन जो है ना पहले भी इन्हीं टॉपिक्स से बने हुए हैं, वही टॉपिक्स को मैंने डिजाइन किया हुआ है जहां से क्वेश्चंस पहले बने हुए हैं और आगे भी बनेंगे। ठीक है, इसके अलावा इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, यहीं से क्वेश्चन बने, घूम फिर के क्वेश्चन, कभी इससे रिलेटेड, कभी सूरसेन जनपद। अब सूरसेन जनपद में मैंने भी स्टैटिक वही कवर किया हुआ जिससे क्वेश्चन बने हुए हैं, ठीक है, अलग कुछ नहीं है इससे। तो इन सब चीज़ों की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप लोग Telegram Channel से जुड़ जाओ दोस्तों, the crown success official. ठीक है, इसकी मैंने क्या किया हुआ है, लिंक अगर आप देखना चाहो Telegram Channel का, हालांकि जैसे आप टेलीग्राम पे सर्च करोगे तो लोगों से आप पहचान तो जाओगे ही चैनल को, और लिंक अगर आपको लेना है तो आप डिस्क्रिप्शन में देखो, मैंने लिंक भी दिया हुआ है। Telegram Channel पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी। अभी शायद पहला पहला लेक्चर मैंने उसमें अपलोड किया हुआ है, आगे भी मैं धीरे धीरे करके सारे लेक्चर्स को उसमें अपलोड कर दूँ। ठीक है दोस्तों, पहले हमने अपने दो चैप्टर इसमें कंप्लीट करने, आज नया लेक्चर है हमारा ये, और आज हम थर्ड चैप्टर हमारा जो है जनपद और प्राचीन नगर के बारे में, प्राचीन इसके नामों के बारे में, उनको हम डिस्कस करें। ठीक है, फुल पेज पे मैं आपको शो करते हुए चलता हूँ। देखो, पहला जो टॉपिक है हमारा वो एक जनपद और प्राचीन रिलेटेड, यानी कि जनपद युग से रिलेटेड जो टॉपिक है। अब देखो, जनपद युग जो था Rajasthan में तकरीबन तीन सौ ईसा पूर्व से दो सौ ईसा पूर्व तक रहा। ठीक है, अब देखो ईसा पूर्व और ये सारी चीजें अगर आपको देखनी तो ये स्केल आपको देखना होगा। ठीक है, आप लोग कहोगे तो मैं कमेंट में आप मुझे बताना, मैं आपको स्केल के बारे में बता दूंगा कि ईसा पूर्व और ईसवी क्या होता है, आफ्टर बर्थ और आफ्टर डेथ से रिलेटेड का टाइम होता है, मैं आपको अलग से बता सकता हूँ उसको। अगर आप लोग मुझे बताओगे ना कमेंट में कि सर आपको ये समझ में नहीं आता, तो आप मुझे बताना, मैं इसको आपको स्केल समझाऊँ। ठीक है, तो ये जो जनपद युग था वो Rajasthan में तीन सौ ईसा पूर्व से दो सौ ईसा पूर्व तक का ये टाइम पीरियड था। अब यूनानी आक्रमण हुआ, ठीक है, तो यूनानी आक्रमण के समय पंजाब की जो मालव जाति है उसने जयपुर के पास में बागरचल और शिवी, यानी कि चित्तौड़गढ़ एक नगरी है, ठीक है, चित्तौड़गढ़ नगरी में इसको अपना केंद्र बनाया, ठीक है, इसको अपना केंद्र बनाया। जब सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया तो मालव जो थे वो भागकर नगर आ गए। नगर मीन्स क्या है? चित्तौड़गढ़, ये नगरी है एक, ठीक है, ये समझ लेना आप। तो ये मालव जो है ना चित्तौड़गढ़ आ गए और मालवों ने इस क्षेत्र में मालव नगर बसाया और इसको जो है ना अब कारकोट नगर के नाम से जाना जाता है। इसकी जो तहसील है वो उनियारा है दोस्तों, और कारकोट नगर को मालवों ने अपनी राजधानी भी बनाया। अभी जो मालव जाति थी ये पंजाब की जाति, ठीक है। कई बार इसमें सवाल बन सकता है कि प्राचीन राजस्थान में मालवों की शक्ति का केंद्र किसके आसपास केंद्रित था। अब डूंगरपुर, जयपुर, बीकानेर, कोटा, इस तरीके से आपको चार ऑप्शन दे देगा। तो ये जो है देखो दोस्तों जयपुर के पास में। चलिए इसके बाद में पहले भी लेक्चरों में हमने मत्स्य जनपद के बारे में पढ़ा है, आज फिर से हम मत्स्य जनपद का इसमें डिस्कशन करें। देखो मत्स्य जनपद का उल्लेख जो है सबसे पहले ऋग्वेद में हुआ है और आर्यों के मेन ग्रुप के रूप में इसका विस्तार हुआ है, ठीक है। राजस्थान में मत्स्य जनपद का विस्तार जयपुर, कोटपुतली, बहरोड़, अलवर, खैरथल, तिजारा, करौली, भरतपुर, डीग। मैं फिर से कह रहा हूँ, पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप लोग Telegram Channel से जुड़ जाओ, मैं हर एक लेक्चर की अलग अलग पीडीएफ आपको दे दूंगा। नोट्स आपके क्या होगा कि प्रिपेयर नोट्स रहेंगे, आपको सिर्फ रिवीजन करने की जरूरत है एग्जाम टाइम, ठीक है। तो मत्स्य जनपद का विस्तार यहाँ पर है, है ना। और इस जनपद की जो राजधानी और विराटनगर, इसे वर्तमान में बैराट भी कहा जाता है। प्राचीन जो इसकी पुरानी राजधानी थी उसका नाम था उपाप्लव्य, कंफ्यूज मत होना इसकी। उपाप्लव्य जो थी मत्स्य जनपद की प्राचीन राजधानी थी, वर्तमान में विराटनगर, इसको बैराट नगर भी या बैराट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये जो स्थान है, इस स्थान का वर्णन जो है एक चीनी यात्री हैं जिनका नाम है युआन चांग, इन्होंने किया। इससे क्वेश्चन बना हुआ है युआन चांग से। अब क्वेश्चन और कैसे बन सकता है कि कौन सा एक महाजनपद राजस्थान में स्थित है। आपको चार ऑप्शन दे देगा, अंग के बारे में, मत्स्य के बारे में, अवंती के बारे में दे देगा आपको, चेदी के बारे में दे देगा, ठीक है। तो आपको क्या टिक करना है, मत्स्य से रिलेटेड, ठीक है। मत्स्य जनपद की राजधानी के बारे में क्वेश्चन पूछ लेगा। प्राचीन भारत में विराट नगर किस जनपद की राजधानी थी ये पूछ लेगा आपसे, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से बन सकता है। फिर अगला जनपद है हमारा सूरसेन जनपद। तो देखो ब्रज क्षेत्र जितना भी है, जैसे मथुरा वाला जो एरिया है, जितना भी ब्रज ब्रज का एरिया जो है, मॉडर्न ब्रज, तो मॉडर्न ब्रज में ये महाजनपद स्थित था। इसकी राजधानी जो थी दोस्तों मथुरा थी। और प्राचीन यूनानी लेखक इस राज्य को, ठीक है, प्राचीन यूनानी लेखक इस राज्य को सूरसेनोई व इसकी राजधानी को मेथेरा कहते थे, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, क्या कहते थे, मेथेरा, ठीक है। महाभारत के अकॉर्डिंग यहाँ पर यादव वंश का शासन था। हम्म और ये जो क्षेत्र है भरतपुर, धौलपुर, डीग, करौली, अलवर जिले का पूर्वी पार्ट, यहाँ पर ये फैला हुआ था। ये सब जो है ना सूरसेन जनपद के अंतर्गत आते थे। ठीक है दोस्तों, वासुदेव के पुत्र हैं श्री कृष्ण, इनका संबंध भी इसी जनपद से है। ये तीन जनपदों के बारे में था। मैं ना पूरी कहानी में आपको फिर से समझा रहा हूँ। आप लोग कहोगे सर आप ये बस फैक्चुअल पढ़ा रहे हो आप, ठीक है, क्या पढ़ा रहे हो आप ये? मैं आपसे फिर से कह रहा हूँ, हमें यहाँ साइंटिस्ट नहीं बनना है, हमको सिर्फ एग्जाम पास करना है। ठीक है, साइंटिस्ट बनने के लिए दोस्तों बहुत सारी चीज़ें हैं। आप लोग पूरी स्टैटिक की किताब उठा लेना, हिस्ट्री की पढ़ते रहो, बार बार पढ़ते रहो, बार बार पढ़ते रहो, पूरी ज्योग्राफी इमेजिन करके पढ़ो। देखो ज्योग्राफी तो इमेजिन करके ही पढ़ी जाती है, लेकिन पूरी कहानी उसकी पढ़ते रहो, हिस्ट्री पूरी पढ़ते रहो, ज्योग्राफी पढ़ते रहो, पॉलिटी से रिलेटेड कि अच्छा rajasthan की पॉलिटी ये वो, पूरा साइंटिस्ट बन जाओ, उससे कोई लाभ नहीं होने। जब तक एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व ना हो, एग्जाम में क्वेश्चन ठीक ना हो, कोई फायदा नहीं। आपको साइंटिस्ट अगर बनना है तो आप लोग अलग लाइन चूज कर सकते हो, यहाँ आपको ऑफिसर बनना है, सिर्फ एग्जाम पास करना है। अपना टाइम बचाओ, केवल वही पढ़ो जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बने हुए हैं और आगे भी बनेंगे। ठीक है, चलो इसके बाद में आती दोस्तों सिवी जाति, और इससे रिलेटेड आता है आपका सिवी जनपद। ठीक है, अब देखो सिवी जनपद जो है इसका भूभाग है उदयपुर, सलुम्बुर, चित्तौड़, ये जो है सिवी जनपद के भूभाग है। इनकी राजधानी जो है माध्यमिका है, इसका नाम मध्यमिका भी है। मैं एक सेकंड यहाँ पर आपको शो कर देता हूँ, ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी राजधानी मध्यमिका, इसके अलावा इसे जो है ना दोस्तों मध्यमिका के नाम से भी कई बार पूछ लेता है, इस तरीके से लिखा जाता है मध्यमिका, ये कंफ्यूज मत होना आप, ठीक है। चलिए मध्यमिका के बारे में भी कई बार पूछ लेता है ये। अब यहाँ पर जो है ना दोस्तों, अब इसकी राजधानी जो है मध्यमिका थी, इसके अवशेष जो मिले हैं वो चित्तौड़गढ़ के पास मिले हैं। ठीक है, चित्तौड़गढ़ के पास में नगरी नामक एक गांव है, वहां पर इसके अवशेष मिले। ये जो क्षेत्र है मेव जाति के अधिकार में रहा, इसलिए इसे मेवाड़ और प्रागवाट भी कहते हैं। इसके अलावा शिवी जाति का जो सबसे पहले उल्लेख मिला है वो ऋग्वेद से प्राप्त हुआ है, और चित्तौड़गढ़ के पास में स्थित नगरी इस जनपद की राजधानी से मैंने पहले भी बताया आपको कि मेवाड़ के अनेक स्थानों से शिवियों के सिक्के भी प्राप्त हुए हैं। ठीक है, सिवी जनपद का जो प्रारंभिक उल्लेख मिला है वो सिक्कों के माध्यम से मिला है। प्रारंभिक स्रोत जो है इसके सिक्के ही हैं। इसके अलावा सिवी जनपद से दोस्तों नहर के अवशेष भी मिले। सवाल यहाँ से कई बार बन जाता है, जैसे उदयपुर का पुरातन नाम क्या है, ये देखो उदयपुर, तो उदयपुर का पुरातन नाम के बारे में जंगल देश, कुरुदेश, शिवी, योद्धे, इस तरीके से चार ऑप्शन दे देगा। योद्धे के बारे में भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, योद्धे क्या है।
तो यहाँ पर आपका आंसर रहेगा शिवी। ठीक है, पूछ लेगा कौन सा प्राचीन स्थान सिवी जनपद से संबंधित है? नगरी, नगर, रैड़, बैराट। तो ये नगरी और नगर में आप कंफ्यूज मत होना। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन का आंसर रहेगा नगरी। इसके अलावा कौन से राजस्थान के सिवी जनपद की राजधानी थी? विराट नगरी, माध्यमिका, धौलपुर, इंद्रप्रस्थ। तो विराट नगरी किसकी थी? मत्स्य की। यहाँ पर क्या है? माध्यमिका। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन नहर के बारे में, तो ये कहाँ से मिला है? नगरी से। चलिए, इसके अलावा एक और चीज है दोस्तों फैक्चुअल, जो आपको ध्यान रखनी कि यूनानी राजा मिनेंडर ने डेढ़ सौ ईस्वी पूर्व माध्यमिका नगरी चित्तौड़गढ़ को अपने अधिकार में करके अपने राज्य की यहाँ स्थापना की थी। इस संदर्भ में गार्गी संहिता, पतंजलि के महाभाष्य तथा महाभारत में चर्चा मिली है। यानी कि ये जो नगरी है माध्यमिका, ये महाभारत और महाभाष्य इसका दोनों में उल्लेख है, दोनों से रिलेटेड है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद ये कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, इनको हम डिस्कस करेंगे और इसके बाद ही हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा। फिर हमारा नेक्स्ट चैप्टर जो है ना, हम मेडिवल में आ जाएंगे इसके बाद दोस्तों। अभी हम एंशिएंट में चल रहे थे, अब हम मध्यकालीन इतिहास के बारे में देखेंगे, उसके राजवंशों के बारे में देखेंगे। एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन क्या है यहाँ पर कि भरतपुर अलवर प्रांत के अर्जुनायन अपनी विजय के लिए प्रसिद्ध थे। ठीक है, अर्जुनायन ने मालवों के साथ मिलकर विदेशी क्षेत्रों को पराजित किया था। ठीक है, परास्त किया था। इसके बाद में आता है दोस्तों आपका योद्धेय जनपद। अब ये जो जनपद है राजस्थान के उत्तरी भाग में गंगानगर आ गया आपका, अनूपगढ़, हनुमानगढ़ और कुछ पार्ट है बीकानेर का, सम पार्ट। ठीक है, बीकानेर का कुछ पार्ट ये यहां पर आता है। ठीक है, इसमें योद्धे बलशाली गणतांत्रिक कबीले, यानी कि सबसे ज्यादा गणतांत्रिक जनजाति के सिक्कों का विस्तार हमें कहां से मिलता है? योद्धे से मिलता है। योद्धे जो है उत्तरी राजस्थान की कुषाण शक्ति को नष्ट करने में सफल हुए थे। योद्धे गुप्त साम्राज्य के अधीन हो गए थे और इनके पतन की जो चर्चा मिली है वो बृहद संहिता में मिली है। ठीक है, चलो क्वेश्चन कैसे बन जाएगा यहाँ पर कि राजस्थान में किस भाग में योद्धे नामक गणतंत्रीय कबीले का शासन रहा, तो ये उत्तरी भाग इसका आंसर है। फिर राजस्थान के किस क्षेत्र में प्राचीन काल में योद्धे प्रदेश कहा जाता था? जालौर, गंगानगर, जोधपुर, सीकर, तो यहाँ पर गंगानगर रहेगा। इसके बाद में आता है कि राजस्थान में किस गणतांत्रिक जनजाति के सबसे ज्यादा सिक्के प्राप्त हुए हैं, तो इसका भी आंसर दोस्तों योद्धे रहेगा, क्योंकि सबसे ज्यादा गणतांत्रिक जनजाति के सिक्कों का विस्तार कहाँ से हुआ है? योद्धे से हुआ है। अब कुछ और फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है। देखो, बीकानेर की स्थापना राव बीकानेर की चौदह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है, पहले राती घाटी और बाद में ऊन का घर नाम से प्रसिद्ध बीकानेर रियासत जांगल देश के नाम से जानी जाती थी। इसके अलावा जांगल देश के नाम से दोस्तों नागौर, जोधपुर और फलौदी भी जाना जाता था। इसकी राजधानी थी अहिच्छन्नपुर, जिसको राजस्थान का धातु नगर भी कहते हैं, अहिच्छनपुर को, ठीक है। और वर्तमान साम में जो है इसका नागौर है।
ठीक है, इसके बाद में दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, ये टॉपिक ढूंढाड़ के बारे में है। तो ढूंढाड़ में क्या आता है आपका, जयपुर, सवाई माधोपुर, दौसा और उत्तरी टोंक का जो भी क्षेत्र है इसमें शामिल था। सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी तक इसकी राजधानी आमेर थी और सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी से इसकी राजधानी जयपुर है। कंफ्यूज मत होना, सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी तक राजधानी इसकी आमेर और सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी से इसकी राजधानी जो है जयपुर है। राजवंश जो है इनका कछवाहा है। ठीक है, अठारह सौ सत्तर में हेस्टिंग ने जयपुर से टोंक का क्षेत्र लेकर अमीर खां पठान की नवाबी यहाँ जो है स्थापित कर दी थी। ठीक है, क्वेश्चन बन जाएगा कि rajasthan के किस क्षेत्र में जयपुर शहर स्थित है, वो ढूंढाड़ में स्थित है। ऐसे ही आता है आपका बूंदी, बूंदी से रिलेटेड। पुराने काल में बूंदी के स्थित स्थान पर या बूंदी में स्थित केशोराय पाटन, इसको रांतीदेव पाटन, आश्रम पाटन भी कहते हैं। इसमें जम्बुक रीछों की भरमार थी, इसलिए इसे जम्बुक रण कहते हैं। क्वेश्चन बन जाएगा जम्बुक रण किसे कहते हैं। ऐसे rajasthan के उत्तरी तोतारदी से रिलेटेड क्वेश्चन बन जाता है कि जयपुर के जयपुर के बनारस व मंकी वैली उपनाम से प्रसिद्ध गलता को उत्तरी तोतारदी, ठीक है, गलता को उत्तरी तोतारदी रामानुज संप्रदाय के दक्षिण भारत के तोताद्री मठ की तरह माना जाता है। फिर जेम्स टाड से रिलेटेड क्वेश्चन बना हुआ है कि टाडगढ़ किला जो है ये जेम्स टाड से रिलेटेड है। इसका मूल नाम बोराड़बाड़ा, बोरासवाड़ा भी कहते हैं। और इसको दोस्तों इसका जो भौगोलिक क्षेत्र का प्राचीन नाम है, ठीक है, ये एक सेकेंड, ज्योग्राफिकली पुराना नाम है इसका, क्या नाम है, बरसावाड़ा। ये कई बार सवाल बना हुआ है इसका। ऐसे ही आज का जो लास्ट हमारा टॉपिक रहने वाला वो शिवपुरी से रिलेटेड है। ठीक है, देखो according to Colonel Tod, Colonel Tod के अनुसार सिरोही का मूल नाम जो है ये रहा, सिरोही का मूल नाम शिवपुरी था। पुराने काल में आबू और सिरोही इनके क्षेत्र को अर्बुद प्रदेश तथा गुजर मरु क्षेत्र का बड़ा भाग था। ठीक है दोस्तों, देवड़ा राजा रायमल के पुत्र हुए शिवभान। इन्होंने सरणवा पहाड़ों पर एक किला स्थापित करके चौदह सौ पाँच ईस्वी में एक नगर बसाया था। इसको शरणवाही नगर भी कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन कैसे बन जाता है कि कौन सा युग्म प्राचीन अंचल आधुनिक जिले से सुमेलित नहीं है। अर्बुद देश सिरोही है ना, और शिवी चित्तौड़गढ़ उदयपुर, सपदलक्ष अजमेर, बागड़ सीकर झुंझुनू, इस तरीके से क्वेश्चन कई बार बने हुए। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ पूरा हमारा चैप्टर थ्री था अगर इस लेक्चर का। आगे हम इसको कंटिन्यू करेंगे, पूरे टॉपिक्स को अच्छे से कवर कर लेंगे, कुछ भी नहीं बचेगा, सब कुछ आपका, चाहे ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, आपका इकोनॉमिक्स हो, केवल मेन फोकस क्या है हमारा, rajasthan.
Rajasthan स्पेशल, Rajasthan का जो भी स्टैटिक पार्ट है, ठीक है, वो हमारा मेन टॉपिक है, वो मेन फोकस है। चलिए, उम्मीद कर रहा हूं मैं पूरा लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आप लोग मुझे बताना ज़रूर कि आपको ये कैसा लगा लेक्चर, कमेंट सेक्शन में बता देना जो भी आपको नीड्स हो। बाकी Telegram Channel से जुड़ जाओ दोस्तों, यहाँ पर आपको इसकी पी डी एफ मिल जाएगी, ठीक है। पढ़ते रहो इस तरीके से ही। बाकी अगर आपको हिस्ट्री कवर करनी है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाओ, आप ये देखो हमने एंशिएंट हिस्ट्री बहुत अच्छे से कवर की हुई है, जिसके लिए आपको कहीं से कोई भी बुक उठाने की जरूरत नहीं है। इसमें N C E R T plus reference book दोनों चीज़ें कवर कर रखी हैं। आप लोग अगर मेंस की आंसर राइटिंग करना चाहते हो तो वो भी आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर कर सकते हो। उसमें मैंने बताया हुआ है कि किस तरीके से क्वेश्चन का आंसर लिखना रहता है। जैसे पहले इंट्रोडक्शन देना होता है, फिर मेन बॉडी के बारे में, फिर कंक्लूजन कैसे करना है, फ्लो चार्ट कैसे बनाने हैं, ठीक है, माइंड मैप की फॉर्म और पॉजिटिव निगेटिव, ये सब इस तरीके से मेंशन करके मैंने मेंस की आंसर राइटिंग कराई हुई है, आप वो भी चेक कर सकते हो। पढ़ते रहो आप अपनी पीसीएस की, यूपीएससी की तैयारी बिना डरे करते रहो, लगे रहो, जरूर सफलता मिलेगी। चलिए, all the very best, thank you.